हलो एवरिवन वेलकम बैक तो मैं यूट्यूब चैनल आज हम बात करेंगे इंडिया के टॉफ फाइफ चाय पत्ती के बारे में तो दोस्तों पांचवी नंबर पे आता है टाटा टी अगनी जी हां दोस्तों यहां चाय पत्ती हिंदोस्तान यूनी लिवर का प्रोड़क्ट ह और इस चाय पत्ती में 10% strong leaves होते हैं इंडिया में इस चाय पत्ती को लगभग हर जगहां पे खरीदा जाता है प्राइस के एकॉर्डिंग यह चाय पत्ती बहुत अच्छी है इसका 100 ग्राम का पाउच 30 रुपीस में और 500 ग्राम का पाउच 160 रुपीस में मार्केट में मिल जाएगा इतने कम प्राइस में और क्या मिलेगा दोस्तो इस प्राइस के एकॉर्डिंग यह चाय पत्ती मुझे ठीक लगी टाटाटी अगनी के चार वेरелियंट आते हैं एक है टाटा टी अगनी लीफ सेकेंड है टाणा टी अगनी डॉस्ट थर्ड है टाटा टी अगनी अ bond red label जी हां दोस्तों यहां चाय पत्ती भी हिंदुस्तान यूनी लीवर का product है और इस चाय पत्ती को 1903 में launch किया गया था इस चाय पत्ती को लोग बहुत पसंद करते हैं यह चाय पत्ती इतनी famous है इतनी पसंदीदा है कि हर दुकानों में चाय वो छोटी दुकान हो चाय बड़ी दुकान हो हर दुकानों में, मौल में, हर जगा यह चाय पत्ती आपको easily available है, easily मिल जाएगी इस चाय पत्ती के भी कुछ variants आते हैं एक है Brookbond Red Label दूसरा है Brookbond Red Label Natural Gear तीसरा है Red Label Dust चौथा है Red Label Cardamom Tea Pre-Mix और अगला है Red Label Masala Tea Pre-Mix Red Label चाय पत्ती की काली चाय अच्छी बनती है लेकिन इसकी दूट चाय उतनी कड़क नहीं बनती है इसलिए इस चाय पत्ती को मैं चौथे नंबर पे रख रही हूँ तीसरे नंबर पे आता है दोस्तो Goodrick Tea इस चाय पत्ती के इस्तिमाल से चाय का रंग भी कड़क और चाय का टेस्ट भी कड़क रहता है Goodrick चाय की हरे गूट में कजब की ताजगी और एनरजी होती है कड़क रंग और कड़क टेस्ट होने की वज़े से इस चाय पत्ती को बेहत ही पसंद खिया जाता है दूसरे नमबर पे आता है दोस्तो टाटा टी गोल्ड यह चाय पत्ती भी हिंदुस्तान यूनी लीवर का ही प्रोडक्ट है इस चाय पत्ती में 15% लॉंग लीव्स रहते हैं जो की चाय को बहुत ही कड़क तयार करके देती है इस चाय पत्ती से बहुत ही पोफेक्ट और कड़क चाय बनती है यह चाय पत्ती महंगी भी है और अच्छी भी है कड़क चाय पत्ती है अब बात करते हैं दोस्तो नमबर वन चाय पत्ती की जी हाँ दोस्तो नमबर वन चाय पत्ती है वाग बकरी इस चाय पत्ती से बहुत ही जादा कड़क चाय बनती है टाटा टी अगनी और रेड लेबल इन दोनों चाय पत्तियों से उतनी कड़क चाय नहीं बनती है उसके बाद है गुडरिक और टाटा टी गोल्ड इन दोनों से भी कड़क चाय बनती है लेकिन वाग बकरी चाय पत्ती से सबसे ज़्यादा कड़क चाय बनती है इसका comparison किसी भी चाय पत्ती के साथ नहीं है टाटा टी गोल्ड वाग बकरी चाय पत्ती से थोड़ी महंगी आती है और वाग बकरी टाटा टी गोल्ड से थोड़ी सस्ती रहती है लेकिन वाग बकरी की चाय पत्ती टाटा टी गोल्ड से जादा बेटर है ज्यादा अच्छा है ज्यादा कड़क है ज्यादा अच्छा है ज्यादा अच्छा है ज्यादा अच्छा है